कहाँ करी तो अपार्टमेंट आ जा बेटा अपार्टमेंट आ जा। अबे अबे क्रॉन्टन प्रो इलेवन है आ जा। क्रॉन्टन बोल रहे हैं आ जा। अबे तू पापा बोलो।
तो गाइस आज दे चुके थे भाई चैलेंज, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उतरते भाई पहले तो मैं बता दूं solo VS SQUAD है, जैसे कि आप यहाँ पर देख ही रहे हैं। और बहुत दिनों बाद खेल रहा था तो सोचा यार चैलेंज दे देते हैं। और चैलेंज का नतीजा देखो भाई, फटाक से रिप्लाई भी आ गया। और रिप्लाई में क्या जवाब आता है कि भैया हम क्रॉन्टन प्रो इलेवन बोल रहे हैं। हाँ मैंने वीडियो के आगे में भाई इसका नाम देखा था तो इसका नाम यही था, ये बोल रहा था तो भाई साफ सुना है तब तो नहीं दिया। तो खैर इसने चैलेंज दिया था कि भाई अपार्टमेंट आ जा। तो भैया मेरा तो इरादा था कि भाई मैं स्कूल उतरूंगा, तो मैंने सोचा यार दिक्कत क्या है, स्कूल के बाद सीधा अपार्टमेंट निकल लेंगे। और भाई जैसे यहाँ पर उतरता हूँ स्कूल पे तो भाई यहाँ पर एक स्क्वाड उतर चुकी थी और भाई अपन तो अकेले थे, तो क्या होता है चलो मिलकर के देखते हैं। अब यहाँ पर एक स्क्वाड उतर चुकी थी तो भाई देखो यहाँ पर मौके का फायदा कैसे उठाता हूँ। फुटस्टेप आ रहे थे और भाई भगदड़ मच चुकी थी एकदम। अब जैसे कि यहाँ पर देख रहे हो कि भाई दो बंदे मेरे को दिखते हैं यहाँ पर दीवार के पीछे छुपे हुए, तो यहाँ पर थोड़ी सी टिप्स एंड ट्रिक्स लगाई और सीधा कूद के गया और पेटी बना दी, जैसे कि तुम देख रहे हो एकदम मतलब क्या ही पेटी बनी, मजा ही आ गया। अब आगे का ये सीन होता है कि भाई एक बंदे के हाथ में शॉटगन होती है, उसकी आवाज़ तो साफ साफ सुनाई दे ही रही होती है, मुझे भी दे रही होती है और आपको भी सुनाई दे ही रही होगी। तो इसके बाद उससे पहले कि वो मुझे ढूंढ ले, दो बंदे बचे होते हैं कि मैं उन्हें ढूंढने की कोशिश करता हूँ और भाई बहुत देर तक ढूंढने की कोशिश करता रहता हूँ करता रहता हूँ, लेकिन अंत में जाकर के भाई मतलब एक बंदा जो है हलवे की तरह एकदम मेरे पास चलते हुए आता है, जैसे कि मेरे पास कटोरी हो और भाई कह रहे हो कि लो बेटा हलवा अपनी कटोरी में ले लो, मतलब देखो यार। तो गाइज यही वो हलवा मोमेंट था जिसकी बात यहाँ पर मैं कर रहा हूँ। जैसे ये नॉकआउट हो जाता है तो भाई एक पल के लिए तो मुझे लगता है कि शायद ये वही चैलेंजर्स वाले बंदे हैं, तो यहाँ पर भाई मैं चुम्मी वुम्मी देता हूँ इसको और इसके बाद यहाँ पर भाई फुटस्टेप आने लग जाते हैं। तो मैंने सोचा कि यार इसको खत्म नहीं करेंगे, इसके पार्टनर का इंतजार करेंगे, जब ऊपर आएगा तो दोनों के साथ में पेटी बना देंगे। और अब तक मुझे यही लग रहा था कि ये भाई ये चैलेंज वाले बंदे होंगे, पर यहाँ पर मैं गलत था। तो खैर इसके यहाँ पर फुटस्टेप आ रहे होते हैं और ये बंदा मुझे दिखता है, चलो देखते हैं।
तो अपने हलवे मोमेंट को जारी रखते हुए जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि भाई मैंने यहाँ पर कहा भी था कि मुझे लग रहा था कि शायद ये वही चैलेंज वाले बंदे होंगे, तो यहाँ पर मैं ठुमके शुमके लगाता हूँ और खूब हंसी उड़ाता हूँ कि भाई इनकी यहाँ पर पेटी बन गई। लेकिन आखिरकार मुझे यहाँ पर पता लगता है कि भाई ये वो बंदा है ही नहीं। तो भाई कैसे पता लगता है, क्योंकि मुझे अपार्टमेंट की तरफ से गोली चलने की आवाज़ आती है और मैं समझ जाता हूँ कि भाई मेरे को तो चैलेंज अपार्टमेंट की तरफ से मिला था, तो मैं अपार्टमेंट की तरफ भाई सोचता हूँ कि चलते हैं। तो खैर गोली की आवाज़ आती है अपार्टमेंट से, वो सीन तो देख लो। अब जैसा कि यहाँ पर सुन ही सकते हो कि भाई यहाँ पर गदागद गोली चले जा रही है, चले जा रही है। तो यहाँ पर मेरे पास लूट की कमी थी, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत लूट करी और लूट के बाद यहाँ से भाई मैं हॉल की तरफ से निकल ही रहा होता हूँ कि आगे की तरफ एक बॉट भैया दिखता है और वो चैलेंजर्स वाले बंदे भी दिखते हैं, जिसके कारण मुझे पीछे हटना पड़ता है। तो गाइज अगर बिल्ली अपनी दो कदम पीछे ले ले तो इसका ये मतलब नहीं कि भाई बिल्ली हार मान चुकी है, बिल्ली अटैक करेगी और ज़रूर करेगी। तो यहाँ पर मैं पीछे तो हट जाता हूँ क्योंकि भाई खुले ग्राउंड में कौन खड़ा खड़ा रहेगा, खड़ा क्या बोल रहा हूँ। तो इसके बाद यहाँ पर एक बंदा मेरे को दिखता है खुले ग्राउंड में, तो देखो। तो गाइस इन चैलेंजर्स को भाई थोड़े बहुत फटके देने के बाद इतने में भाई यहाँ पर एक और बॉट भैया आ जाते हैं। तो यहाँ पर बॉट भैया की पेटी बना देता है और इतने में यहाँ पर स्मोक वोक भी हो जाता है। और उसके बाद क्या होता है चलो मिल करके देखते हैं इन चैलेंजर्स का क्या सीन करते हैं, करेंगे कुछ भी। अच्छा खैर यहाँ पर थोड़ा वेट भी करना पड़ता है जो कि मैंने आपको बता दिया। चलो वेट को खत्म करते हैं, आगे देखो। अब थोड़े मोड़े इंतजार के बाद भाई मेरे को ये वाला बंदा दिखता तो यहाँ पर भाई टपाटप गोली चलाते हैं और जैसे तैसे करके इसको नॉकआउट कर देते हैं और इसके बाद सीधा आगे की तरफ बढ़ता है और यहाँ पर भाई इन चैलेंजर्स के साथ क्या होने वाला था चलो देखते हैं। खैर यहाँ पर मैं गोला बारूदी करने की सोचता हूँ, तो चलो देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर तुमने मेरी ढीठपन ही देख ही ली, भाई मैं कितना ढीठ बंदा हूँ। खैर यहाँ पर ऑल पे चैलेंजर बंदा कुछ कहता है, इसके बाद सुनो।
तीन नंबर भाई आ जा।
अब यहाँ पर मैंने इन चैलेंजर्स बंदों की एकदम हवा टाइट कर रखी थी, तो इसलिए यहाँ पर भाई ये जो चैलेंजर होता है जिसने मतलब जो भी इसका 11 प्रो करके नाम था, पता नहीं क्या नाम था, तो इसने भाई तीन नंबर को अपने पास बुला लिया, जो भी इसका तीन नंबर होगा, क्योंकि भाई इनकी हवा यहाँ पर मैंने टाइट कर रखी थी जैसे कि मैंने कहा। तो यहाँ पर भाई मैं थोड़ा इंतज़ार करता हूँ। असल में ये लोग अपार्टमेंट में दोनों जाकर के छुप जाते हैं, आखिर में दो बंदे बचे होते हैं। तो भाई उसमें चैलेंजर अभी भी जिंदा था, तो यार मतलब अपनी पेटी नहीं बनवानी थी वरना बेइज्जती गजब की हो जाती और वो मेरे ऊपर इमोट करता, जबकि मुझे उसके ऊपर इमोट करना था। तो खैर इसके बाद यहाँ पर थोड़ा इंतज़ार करता और सही मौका देख रहा होता, तो देखो क्या होता है। अब जैसे ही सही मौका मिलता है तो भाई इस बंदे को मैं नॉकआउट कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर वर्ल्ड चैट पे इनको बोलता हूँ कि भाई मैं वही चैलेंजर बंदा हूँ, तो यहाँ पर आ जाओ मैदान में, जिसकी उंगली बढ़ी वही जीता। तो भाई देखो क्या होता है। अब यहाँ पर बोलूंगा नहीं, तुम चैलेंजर की सुनो।
साला इसे इतनी पड़ी लेकिन साला मरा का नहीं रुको।
मरे तो इसलिए हम नहीं ससुरे क्योंकि हमने तुम्हें चैलेंज दिया था। तो यहाँ पर भाई जैसे तैसे करके चैलेंज तो पूरा करना ही था। तो यहाँ पर भाई तुम्हारी हमने पेटी बना दी, तो इसलिए यहाँ पर भाई अब तुम यहाँ पर लाइक का बटन दबा सकते हो और अगर तुम लोग अभी देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और कमेंट में यार मुझे बताना कि मतलब इसमें मैं एक गाना जोड़ने की सोच रहा था, जो, जो यहाँ पर मैं डांस कर रहा हूँ ना, कि इसमें वो गाना नहीं था, मतलब it's my life it's now और नेवर, इसमें कॉपीराइट स्ट्राइक आता है कि नहीं आता है, यहाँ पर एकदम वही लगाने का मन था मेरे को। तो भाई खैर यहाँ पर इसका तो सीन क्लियर कर दिया और चैलेंज हम जीत चुके हैं। तो चैलेंज जीत चुके हैं, क्या है, चैलेंज तो मैंने दिया था। खैर इसके बाद यहाँ से आगे की तरफ बढ़ते हैं और भाई आगे ना मतलब भगते भगते मेरे को मैकलेरन मिल जाती है गाड़ी, तो आगे तो जाना ही पड़ेगा। और जैसे ही मैं रोइंस की तरफ से जा ही रहा होता तो खुले मैदान में वहाँ पर भाई मेरे को बंदे दिख जाते हैं और बंदे मुझे भी देख लेते हैं। तो देखो फिर क्या होता है। तो भाई मैं गाड़ी से आता हूँ और गाड़ी से सीधा नीचे उतरता हूँ। उसने मुझे देखा, मैंने उसे देखा भाई, लेकिन यहाँ पर मेरी गोली से सीधा उसकी पेटी बन गई। मुझे भी नहीं पता चला कि भाई पता नहीं मेरे को किल कब मिल गई, लेकिन जैसे तैसे जैसी किल मिल जाती है तो इतने में इसका एक और इसका जो बंदा होता है बचाने के लिए आता है। तो देखो भाई बचा पाता है कि नहीं। और हाँ, इसका बंदा गाड़ी से आता है। अब इस बंदे की हिम्मत तो देखो भाई, सीधा अपने बंदे की पेटी लूटने लगता है, ये नहीं मेरे से पहले लड़ ले।
खैर अब इसे ही कहते हैं कि भाई डर के आगे जीत है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि भाई ये बंदा इतना ज़्यादा निडर होता है कि मेरे से बचने के बाद भी ये नहीं कि भाई रिवाइव शिवाइव लगा लूँ, सीधा अपने बंदे की पेटी लूटने लगता है। तो भाई यहाँ पर तो मैं आलू गाजर छील रहा होता हूँ, तो भाई मैंने दिखा दिया, ले भाई मैं आलू गाजर छील रहा हूँ। तो सीधा इसकी यहाँ पर पेटी बनाते हैं और उसके बाद यहाँ पर बूस्टअप बूस्टअप लगाते हैं और इसके बाद भाई सीधा अपनी मैकलेरन को लेता हूँ और भाई आगे की तरफ फ्लेयर चली होती है तो वहाँ पर अपनी गाड़ी को लेकर के जाता हूँ। और असल में फ्लेयर एक पहाड़ी के ऊपर चली होती है तो मैं पहाड़ी के किनारे पर अपनी गाड़ी को लगाता हूँ और सीधा पैदल भगते भगते आगे की तरफ जाता हूँ, ताकि भाई मतलब गाड़ी की आवाज़ सुन करके बंदे मेरे पास सीधा आक्रामक होकर के ना पहुँचे। आक्रामक मतलब क्या बोलता है उसको, एकदम गुस्से में जो भी कहते हैं। चलो देखो आगे। तो भैया इस बंदे के भी एकदम गजब ही सीन होते हैं। पहले तो यहाँ पर मैं कंफर्म करता हूँ कि भाई यहाँ पर और भी बंदे हैं कि नहीं, पर यहाँ पर कोई भी नहीं होता। तो इसके बाद भाई मैं सीधा इसकी पेटी को लूटने जाता हूँ और भाई इसकी पेटी में क्या देखता हूँ कि भाई इसके पास दो दो एम जी थ्री है। भाई लोगों के पास भाई एक भी हो तो बहुत है। इसने शायद सोचा कि भाई मेरे पास इतनी सारी गोली चलाने के लिए होगी, दे गदागद दे गदागद कि यहाँ का सारा हैकर तो मैं ही बन जाऊँगा, वो भी नेचुरल हैकर। अब मतलब क्या ही बोलो यार, दो दो एम जी थ्री कौन रखता है। खैर इसके बाद यहाँ पर भाई मैं अपनी गाड़ी को लेकर के आगे की तरफ ड्रॉप गिरा होता है वहाँ पर जाने की सोचता हूँ। और भाई जब मैं वहाँ पर जा ही रहा होता हूँ तो भाई फायरिंग की आवाज़ आती है, तो देखो आगे। अब भाई इतना रिस्क लेते हुए यहाँ पर आया और उसके बाद यहाँ पर क्या मिली, ऐसी गन जो कि भाई मुझे इस्तेमाल करने ही नहीं थी। तो इसके बाद यहाँ पर भाई वापस बग्गी में बैठा और भाई जहाँ से गोली की चलने की आवाज़ आ रही थी मैंने सोच लिया था कि भाई अपनी बग्गी को ले जा करके वहीं पर ठोक दूंगा। और उसके बाद मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और उसके बाद क्या होता है चलो देखते हैं। यहाँ आने के बाद कंफर्म करता हूँ कि यहाँ पर कोई है कि नहीं है, पर यहाँ पर कोई भी नहीं होता। और उसके बाद जब आगे की तरफ जाता हूँ तो एक जहरीला नाग दिखता है, कोबरा भाई देखो यार। अब गाइस जब तक यहाँ पर इस कोबरा भाई की किल को कंफर्म कर ही रहा होता हूँ कि इतने में भाई एकदम घातक स्प्रे पड़ जाता है। और भाई जैसे कि तुम यहाँ पर देख ही सकते हो जैसे तैसे भाई बचता हुआ अंदर की तरफ आता हूँ और यहाँ पर रिवाइव शिवाइव लेता हूँ। और जैसे ही रिवाइव शिवाइव पूरा हो जाता है तो सीधा बग्गी में बैठता हूँ और भाई उन बंदों की तलाश में निकल जाता हूँ जिन्होंने मुझे फायरिंग दी थी। लेकिन इस चक्कर में भाई मेरी पेटी बनते बनते बचती है। भाई मैं तो दुआ कर रहा था कि जैसे तैसे सेफ जोन में पहुँच सकूँ। देखो यार आगे होता क्या है।
अब यहाँ पर दुआ कबूल हो गई और भाई जैसे तैसे करके यहाँ पर मैं सेफ जोन में पहुँच गया और यहाँ पर बूस्टअप बूस्टअप लगाता हूँ। और भाई इन्होंने मेरे को एक नंबर का मूर्ख समझ रखा था। इन्होंने इसके बाद यहाँ पर बॉट फायरिंग दी, जैसे कि भाई मैं कुछ जानता ही नहीं हूँ। लेकिन इतने में भाई मैंने ठान लिया था कि भाई तुम्हारी तो मैं बैंड बजा के रहूँगा, क्योंकि इन्होंने भी मेरी बैंड बजा रखी थी। तो देखो आगे। अब यहाँ पर इन लोगों ने मेरी नाक में दम कर रखा था, तो भाई मैंने सोचा कि समझदारी दिखाते हुए बिल्ली की तरह दो कदम पीछे ले लेता हूँ। अब ये बात तो कंफर्म थी कि भाई इतना ज़्यादा परेशान करने के बाद, मेरी नाक में दम करने के बाद मैं इनको छोड़ने वाला तो था नहीं। solo VS squad खेल रहे तो क्या भाई हल्के में लोग हैं क्या? यहाँ पर इतने सारे मौके इन्होंने मिस कर दिया और उसके बाद यहाँ पर जब मेरी बारी आई तो मैंने भाई मौका बिल्कुल भी मिस नहीं किया। और जैसे ही वो बंदा नॉकआउट हो गया तो भाई मैंने सोचा कि जैसे उसका दूसरा बंदा आएगा उसको रिवाइव देने, तो भाई दोनों की पेटी साथ में बना दूंगा। लेकिन भाई वो तो स्मोक करने लग गया, तो भाई मैंने मौके को देखते हुए सीधा उस बंदे की पेटी बना दी। अब यहाँ पर भाई मैं जोन में था और मुझे पता था उसको जोन में तो आना ही है, तो मैं आराम से इंतजार कर रहा था कि बेटा इतना तंग किया ना, अब तू आ। तो भाई इस तरीके से मैंने इनकी पेटी बना दी और भाई इनका यहाँ पर खेल खत्म, पैसा हजम हो गया। तो भाई मज़ा आ गया यहाँ पर। इन, इन लोगों ने मेरे को इतना ज़्यादा परेशान किया, लेकिन भाई बेशक ये लोग कुछ ना कर पाए, मतलब क्या ही बोलूँ मैं, यहाँ पर शब्द भी नहीं मिल रहे मेरे को। खैर इनके चक्कर में यहाँ पर भाई मैं जोन में फंस चुका था, तो भाई सीधा पैदल भगते भगते आगे की तरफ जा रहा था और अंत में भाई यहाँ पर तीन बंदे बचते हैं जब मैं सूखे घास के मैदान में पहुंचता हूं तो। और उसके बाद मैं दुआ कर रहा था कि भाई मतलब कहीं तीन बंदे जो है वो एक ही टीम के निकले ना तो मुश्किल हो जाएगी, लेकिन तुम्हारा भाई, तेरा भाई क्या कह रहा हूँ, तुम्हारा भाई अब कुछ ना कुछ तो ज़रूर करेगा। तो भाई जैसे सूखे घास के मैदान में भाग ही रहा होता हूँ कि भाई देखो फिर क्या होता है, एक सपोर्ट ही मिलता है, कोबरा, हाँ कोबरा। अब भाई ये बंदा एकदम हरी झाड़ी में छुपा हुआ होता है, एकदम सही मौके पे देख लिया तो भाई जैसे तैसे करके इसकी पेटी बना दी और मैं फटाक से ज़मीन पे लेट जाता हूँ, क्योंकि भाई मैंने बुलेट फायर की थी और अगर किसी ने मुझे देख लिया तो भाई वहीं पर पेटी बन जाती, तो इसलिए मैं जल्दी से लेट जाता हूँ यही सोच करके। और भाई लेटे लेटे इतने में भाई मेरे को आगे से एक बंदा दिखता है जो कि भाई ठुमक ठुमक के आ रहा होता है, तो देखो भाई के क्या सीन करते हैं। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि भाई जैसे इस बंदे की पेटी बन जाती है तो यहाँ पर मैं भाई इस पेटी को लूटने लग जाता हूँ और इसमें ए डब्ल्यू एम होती है। तो भाई मतलब सारी बंदूकें कुर्बान है ए डब्ल्यू एम के ऊपर। भाई ए डब्ल्यू एम तो यार ए डब्ल्यू एम है मेरे लिए, मतलब क्या ही बताऊँ, मैं किसी भी बंदूक को छोड़ सकता हूँ इसके लिए। तो यहाँ पर भाई चाहे आखिरी जोन हो चाहे कुछ भी हो, तो मैंने ए डब्ल्यू एम को भाई ले ली। और इसके बाद भाई जितने मैं ले ही रहा होता हूँ कि घास के भूसे के ढेर के पास एक बंदा मुझे लेटते हुए दिखता है कि भाई छुपते हुए, तो भाई जैसे ही मैं देखता हूँ तो मैं एकदम सतर्क हो जाता हूँ और वहाँ पर मैं मौली फेंकता हूँ। और भाई वो इतना तेज बंदा होता है ना कि भाई कब खिसक करके इधर से उधर आ जाता है कि क्या ही बताऊँ। देखो आगे। तो जैसा कि मैंने कहा था कि भाई ये बंदा मतलब घिसक के इधर से उधर कब आ जाता है कुछ पता ही नहीं चलता। भाई एकदम से जब मैं देखता हूँ तो भाई ये तो मेरे बहुत पास आ चुका होता है। तो जैसे तैसे करके भाई इस बंदे की यहाँ पर पेटी बना दी और यहाँ पर हमारे को मिल जाता भाई मुर्गी मुर्गी डिनर। जैसा कि क्या ही बताऊं यार, बहुत दिनों बाद बोल रहा हूँ मुर्गी मुर्गी डिनर, दिल में एक अलग सी फीलिंग आ रही है। तो यार अभी तक अगर मैंने नहीं बोला तो बोल देता हूँ कि यार वीडियो को लाइक कर देना और यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस गरीब को सपोर्ट करो यार, चैनल को ज़रूर के ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। और भाई कमेंट में बताना अगर कुछ पूछना हो और अगर कुछ बताना हो और कैसी लगी वीडियो ये भी कमेंट ज़रूर करना। तो यार अब मैं तुमसे मतलब क्या ही कहूँ यार, आज के लिए मतलब इतना ही। कुल मिलाकर के आज की वीडियो में तही टाटा सायोनारा बाय बाय।
साला इसे इतनी पड़ी लेकिन साला मरा काहे नहीं रुको।
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're.